ऊर्जा मंत्रालय ने लेट पेमेंट सरचार्ज के नियमों पर SOP जारी किया है। पावर एक्सचेंजों पर 13 राज्यों के बकाया को देखते हुए सरकार ने ये SOP जारी किए हैं। खबर पर पूरी जानकारी लेकर जुड़ गए हमारे साथ हमारे सहयोगी प्रकाश प्रियदर्शी।
देखिए, ऊर्जा मंत्रालय ने electricity late payment surcharge rule 2022 को लागू करने के लिए स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर जारी किया है। दिलचस्प रूप से इसको तब जारी किया गया है जब तेरह राज्यों को पेमेंट डिफ़ॉल्ट की वजह से पावर एक्सचेंजेस में हिस्सेदारी लेने से रोक दिया गया। हालांकि अब उनको इसकी इजाज़त दे दी गई है, लेकिन ये SOP तब जारी किया गया जब इन राज्यों पर शिकंजा कस दिया गया। ऊर्जा मंत्रालय का मानना है कि इसके लिए इसलिए बेहद ज़रूरी है कि पावर सेक्टर में अगर डिसिप्लिन लाना है, पेमेंट डिसिप्लिन लाना है, तो ये SOP होना चाहिए। इस, इस SOP के हिसाब से जो डिस्कॉम्स डिफ़ॉल्ट करते हैं उसकी पहचान कैसे हो, इसके लिए एक ऑटोमेटिक तरीका तैयार किया जा रहा है जिसमें कोई भी ह्यूमन इंटरफेस नहीं होगा, बल्कि ऑटोमेटिक तरीके से ही डिस्कॉम्स को इसकी जानकारी मिल जाएगी। आ, इसका मकसद ये भी है कि जो रेगुलर पेमेंट्स हैं सप्लायर्स के, इन सप्लायर्स की लिस्ट में सीपीएसई शामिल हैं, इंडिपेंडेंट पावर प्रोड्यूसर्स हैं, सीटीयू है, रिन्यूएबल एनर्जी जनरेटर शामिल हैं। उनका पेमेंट्स की जानकारी जो है, जो ड्यूज़ है उसकी जानकारी डिस्कॉम्स को कैसे दिया जाए, उसको कैसे उसको वेरीफाई किया जाए, उसका पूरा ऑटोमेटिक तरीका तैयार किया गया है। इसके लिए सप्लायर्स जो है अपने इनवॉइसेस की जो जानकारी है वो प्राप्ति पोर्टल पे अपडेट करेंगे पाँच दिन के अंदर। फिर प्राप्ति पोर्टल ऑटो तरीके से इसको वेरीफाई करेगा पाँच दिन के अंदर, फिर उसको डिस्कॉम्स की इसकी जानकारी दी जाएगी, ऑटोमेटिक तरीके से एक मेल भेजा जाएगा। इसकी जानकारी मिलने के बाद डिस्कॉम्स उसको वेरीफाई करेगा अगले दस दिन के अंदर और फिर अपना इनपुट देगा। उसके बाद पेमेंट कब की जाती है इसकी जानकारी ऑटोमेटिक तरीके से सप्लायर्स को दे दी जाएगी। इस पूरे प्रोसेस में एक ट्रिगर पॉइंट ये भी है कि इस पूरे प्रोसेस में डिस्कॉम्स को ये भी जानकारी मिलेगी कि वो कब डिफ़ॉल्ट करने जा रहे हैं, वो ड्यू डेट कब अप्रोच कर रहा है। तो इसका मकसद ये है कि डिस्कॉम्स को जानकारी दी जाए कि आप समय पर पेमेंट करिए, और पूरा मकसद ये है कि तीन जैसे तेरह राज्यों को पावर एक्सचेंजेस पर जाने से रोका गया, उस तरह की स्थिति दोबारा ना आए और पावर सेक्टर में पेमेंट डिसिप्लिन आए।